हाँ जी साथ स्रीयकाल जी सार्यानू इन्वेश्टर पंजाब वेच तो हड़ा बहुत बहुत स्वागत कर देयां ओछ चैनल जिते पंजाबी पाशा वेच फाइनेशियल एड्यूकेशन दिती जांदी है पैसे नू मैनेज करना अतेवत उना सखाया जानदा है जो के स्कूल ना देकाल जा मच दस्या ही नहीं जानदा आज दे अपिसोड वेच मैं तो हैनो ना सिर्फ शेर मार्केट दी बेसिक नौलेज देवाँगा बलके शेर मार्केट दे बेसिक एड़वांस कॉंसेप्स नो डिटेल वेच अक्स्पिलिन करांगा ता जो तसी जान सको के असल वेच शेर मार्केट की है शेर मार्केट एक जहा बजार है जिते लिश्टड कमपनिस दे शेर दा इंडियन स्टाउक एक्सचेंज बी ऐसी जहां एन ऐसी वेच ट्रेड कीता जानदा है मतलब खरीदे जहां वेच जानदा है Stock market दे जरिये, एक आम इन्वेस्टर भी, निफ्टी जां सेंसेक्स दियां, टॉप दियां companies विच पैसा लगा के shareholder बन सकता है Market दा अर्थ है ओँ जगा जिते चीज़ां खरी दियां दे वेचियां जान दिया है एसे तना Stock market एक जेही जगा है, जिते बहुत सारी कंपनियां लिश्टेड हों दिया है अधे ओ सारी कंपनियां आपने कुछ share वक वक कीमता में वेचन लई जारी कर दिया है पर दूजी पासे, जे कर share दी कीमत काट जान दिया है, ता इसनों वेचन दे नुफसान होदा है ता हनु दा सदाई है के share दी कीमत वेच उतार जड़ा हुंदा रेंदा है आज कुछ हो रहा है, अधे काल कुछ हो रोगेगा जादातर लोग श्टोक मार्केट वेच पैसा सिर्फ एसल ही इन्वेच्ट कर दे हैं ता जो फ्यूचर वेच उननों वद तो वद रिटर्न मिल सके अधे वो जल्दी तो जल्दी अमीर बाण सकन पर share बजार नों समझना इनना असान नहीं है तो हानों बहुत सारे बेसिक टर्म से दा पता होना चाहिदा है जिमें से भी मतलब स्क्योर्टी अक्स्चेंज बोर्ड ओफ इंडिया जैसे दा share market वेच बहुत बढ़ा रोड होंदा है तो हानों ये concept इस example ना समझा जावेगा मन लव के तोसी एक company शुरू कीती है अधे कोज समय लई तो हाड़ी company ने बहुत वधिया ग्रोस कीती पर होन तो हानों अपनी company नो होर अगेब दोना है जिसले तो हानों 10 लाख रुपई दी लोड है पर तो हाड़ी को लेने पैसे नहीं है ता तुसी की करोगे हो सकता है के तुसी सोचोगे के मैं bank तो परजा लाएके अपनी company मेंच इन्वेस्ट कराँगा पर तुसी यह भी जान दे हो के तो हानों अशते बहुत ज़्यादा व्याज देना पवेगा फिर असी होर की कर सकते हाँ इस दा दूजा तरीका है के तुसी अपनी company नू stock market वेच लिष्ट करो अथे अपनी company दे share जारी करो फिर लोग तो हाड़ी company वेच पैसा लगाँगे पर होन सवाल है यह उन्दा है के तुसी किसे company नू share बजार वेच के में लिष्ट कर सकते हो जे करता हनू 10 लग रुपाई दे जुरूरत है ता तुसी अपनी company नू stock market दे लिष्ट कर सकते हो अथे असानी नाल 10 लग रुपाई कर ठे कर सकते हो इस दे लई पहला तरहनू अपनी company stock exchange BSE जा NSE दे लिष्ट करनी होएगी BSE दा अर्थ है Bombay stock exchange जेस वेच 5,000 तो वद कमपनियां लिष्ट करों लई तो हानू सबतो पहला से भी कोल जाना पवेगा तो हानू आपनी company दे सारी details से भी नो देनी पहें दी है से भी तो हड़ी company दे वेरिफाई करके approval दे दिन्दा है इस दो बाद तुसी आपनी company नो stock exchange दे list करवा सकते हो होन तुसी पहली बार आपनी company दे share वेचन जा रहे हो अथे तो हानू 10,000 रुपई दे जुरूता है ता तुसी 10,000 रुपई वेच 10,000 share कड़ोगे जिसनू IPO कहा जानदा है यानि Initial Public Offering मतलब जदो एक company पहली वार share जारी काड़ी है ता इस उनो IPO कहा जानदा है जदो लोग तुहाड़ी company दे share खरीदेंगे अथे सारे share वेच जानगे ता तुहाड़ी bank खाते विच 10,000 रुपई हो जानगे share दा मतलब है किसे company दे तुहाड़ी हिसेदारी जएकर तुहाड़ी किसे company दे share खरीदे दे हो ता इस दा मतलब है कि तुहाड़ी किसे company दे किसे हिसे दे मालक हो मतलब तो हड़ा पैसा उस company विच इन्वेस्ट हो जानदा है फिर जएकर company प्रॉफिट कमोंदी है जह गरो कर दी है ता तुहाड़ी प्रॉफिट होंदा है जह गर कमपनी दे नुकसान होंदा है ता तुहाड़ी नुकसान ही होवेगा मान लाओ कि किसे company दे total 100 share है ता तुहाड़ी ओना विचों 10 share दे मालक हो ता तुहाड़ी उस company दे 10% equity दे मालक कहा जावेगा एसे तरह किसे भी company दे इन्वेस्टर इस दे वक वक परसंटेज दे मालक होंदे है आजगाल ता तुहाड़ी कार बैठे ही किसे भी broker रही किसे company दे share ऑनलाइन खरीद दे वेच सकते हो broker एक agent वाग ही होंदा है जिस तरह तुही कनेटा जान लगी किसे agent दे मदद लेंदे हो ओसे तरह stock market वेच इन्वेस्ट करन लगी अब broker दे मदद लेने हा broker ओ एप आते website होंदे हैं जिनना रही तुही शेयर्स खरीद दे वेच सकते हो इंडिया वेच बहुत सारे brokers हैं जिमें grow, up stocks, zero da, angel broking, motilal, oswal, m stocks, अते होर काई तुही यह ने broker दे एप्स दे जा कि कोई भी share boy and sell कर सकते हो stock market वेच किशे भी share दे कीमत demand and supply दे अदारते ही decide होंदी है company दे share दे analysis शिर्फ demand and supply दे अदारते कीता जानदा है जेकर किसे company दे stock दे demand जादा होंदी है अते supply कात होंदी है, तो ऋसे दे share दे कीमत वद जानदी है यश से तना ज़गो सपलाई जानदी है, अते demand कात जानदी है तो share दे कीमत भी कात जानदी है हर एक company दे share दे कीमत बकरी होंदी है हर शोटी waddy listed company हर रोज business कर दी है जेसे वेच उह कदे profit कर दी है अधे कदे loss एसे कारण समय दे नाल नाल company दे share image उतार चड़ा अंदा रिंदा है जदो company दा business वददा है अधे company नो profit होंदा है ता बहुत सारे investor उस company दे share खरीदेने शुरू कर दे हैं अधे share दे कीमत वद जान दी है इस दे विल्ट जदो company नो loss होंदा है ता लोग उस दे share जल्दी बेचने शुरू कर दे हैं जेसे कारण share दे कीमत काट जान दी है एस example नाल थानुए चंगी तरह समझा जावेगा 2017-2016 ताक Lions Industries दे एक share दे कीमत 500 रुपाई दे करीब सी पर 2016 तो बाद G.O. दे launch होंदे ही company ने कई initiative से लए जेस कारण इस दा business हौली हौली वद दा रहा अधे आज रिलाइंस दे एक share दे कीमत लगबग 2000 रुपाई जमें जमें बाद लोग इस दे share खरीद रहे हैं share दा rate दिनो दिन दा जा रहे है जे कर तुसी share बजार वेच नमें हो अधे ता हनु नहीं पता के केड़ी कंपनी दे share खरीदने चाही दे हैं ता तुसी रिलाइंस इंडस्ट्री से दे share खरीद के investing शुरू कर सकते हो होन ता कर तो हनु share market दी basic knowledge मिल चुकी है आँ जान दे हैं किसे भी share नो buy and sell के में कीता जान दा है stock market वेच share buy and sell करन लगी बोली लगाई जान दी है पाव share ने निलामे कीती जान दी है एस वेच वेचन वाला जो सबतों काट कीमत दे share वेचन लगी तियार होन दा है जेसे कीमत दे seller stock वेचन लगी तियार होन दा है जेसे कीमत दे buyer खरीदन लगी तियार होन दा है बहुत सारे बड़ेव जरें दा सवाल होगे गा के share की है एता सानु पता लग गया है पर share खरीदने के मेहन एस बारे वीतना दा सो किसे भी company दे share खरीदन लगी तो हानू तेन चीजां दे जरूरत है सब दो पहलना bank account तो हडे कोल किसे भी bank वेच savings account होना चाहिदा है जेसे नाल तुसे share खरीदन ली payment कार सकते हो दूसरा है dimate account जब तुसे किसे company दा share खरीदते हो ता तो हानू इस company वेच हिस्सेदारी मिल दी है पर एस दे लई तो हाने कोल कुछ proof होना चाहिदा है ता जो future वेच जे कोई problem होवे ता तुसे दास सकते हो के मेरा पैसा इस company मेच लगा होया है तो हाटे द्वारा खरीदे गए share तो हाटे डिमेट अकाउंट वेच एक proof वजों डिजिटल रूप वेच स्टोर कीते जांदे है अते जदो तुसे एस नूँ वेच दे हो ता एह ओठों ओठ के company नूँ वापस दले जांदे है लगपाग सारे brokers जिथे तुसे ट्रेडिंग अकाउंट खोल दे हो तो हाटे लई एक फ्री डिमेट अकाउंट भी खोल दिन दे है तीसरा है ट्रेडिंग अकाउंट इंडिया वेच स्टॉक अक्सचेंज जिमें BSE and NSE किसे भी company दे shares नूँ सिद्धे तौरते buy and sell नहीं कर दे एसलाई कोछ discount broker कमपनिया है जिवे angel broking, zero da, up stocks, grow etc जिसते जाग यसी किसे भी share वेच ट्रेड कर सक दे है एसलाई नू ट्रेडिंग अकाउंट केहा जानदा है share खरीदा लई सबतों पहला तो हानू एक broker दी मदद नाल अपना DMAT account होलना होवेगा फिर अपने bank account नो DMAT account ना link करके ओस वेच कोछ funds, पाप, पैसे अपने bank account वेच ट्रांसफर करके investing शुरू कर सक दे हो आपनी financial freedom दी journey शुरू कर लई तो हानू एक DMAT account दी लोड है अथे description वेच beginner सली best broker सता link देता गया है क्योंकि मैं समझता हां कि investor Punjab दे maximum members 9-9 investor ही हान अथे अपने call शुरू वेच एनने पैसे नहीं होंदे कि अपना high charges पे कर सकीए एने चिता आपको शेर से ही buy कर सक दे हां एसे रही ही मैं है एप शिर्फ तो हानू ते आनवेच रख के ही चुने हान गुरू एप वेच तो हनू कोई फीस नहीं लगेगी अथे free DMAT account भी खोल सक दे हो अथे app stocks वेच सिर्फ annual maintenance charges ही लग दे हान जो के बहुत काट हान as compared to other brokers एस तो बाद जदो तुसी किसे company दे share खरीदे हो ता तो हाटे bank account वेच हो तो हाटे पैसे trading account रही उस company नू जान दे हान अथे share तो हाटे DMAT account वेच digital proof दे तोर ते save हो जान दे हान जदो तुसी उस share sell कर दे हो ता यह तो हाटे DMAT account वेच हो company नू वापस चले जान दे हान अथे पैसा तो हाटे bank account वेच आ जान दा है stock market वेच invest करन तो पहला तो हानू पता होना चाहिदा है कि ऐसी stock market तो किने तरीके नाल पैसे कमा सक दे हान अथी stock market तो कई तरीके नाल पैसे कमा सक दे हान जिमें intraday, swing trading, short term trading and long term investing दूसरे तरीके वेच जदो company profit कमोंदी है ताहिए आपने share holders नो dividend दिन्दी है पाग इस दे profit दा कुछ हिस्सा इस दों लवा company share आंदे बदले कुछ bonus भी दिन्दी है तीसरा तरीका ही है कि तुसे intraday share market वेच short selling करके भी पैसा कमा सकते हो मतलब share market वेच गिरावेट होनते है भी तुसे भी पैसा कमा सकते हो चब्धा तरीका है है कि तुसे stock market दे दूजे segments वेच ट्रेडिंग करके पैसा कमा सकते हो जिमें future market trading, options market trading एह सान को जितरीके जिनना नाल तुसे share market वेच इन्वेस्ट करके पैसा कमा एक वार जद तुसे share खरीदना दे वेचना से खलेंदे हो तां वड़े वीना दे दमाग वेच एह सवाल भी जुरूर रूदा होवेगा कि investor पंजाब share खरीदने कदो चाहिए हैं तां दास दाइये के share बजार जो कोई भी share खरीदन तो पहला इहना गलां दाते आन रखना बहुत जुरूरी है तो हानू किसे भी company दे share खरीदन तो पहला उस company बारे चंगी तरह research कर लानी चाहिए है तो हानू उस company वेच पिछले कुछ साला दी profit and loss history देख लैनी चाहिए है उस company दे assets and liabilities दे चंगी तरह नजर मार लैनी चाहिए है उस company दे cash flow statements बारे जुरूर analyze करना चाहिए है तो हानू company दे balance sheet चंगी तरह पढ़नी चाहिए है इस तो इलावा कुछ stock market ना related websites जिमें economic times, handy tv business अते money control उना ना लगातार update रहो एहना ते on वाले share बजार दिया news देखो जिमें जिमें share बजार बारे तो हड़ी knowledge and experience वद्दा है तुसे आपने आप ही सबतों वदिया profitable share खरीद सकते हो इस तो इलावा एक होर जीज बारे गाल की दी जावे ता share market विच बहुत सारे scams दे frauds भी होंदे हन जिनना मिचफास के लोग एथे अपना पैसा गवा लेंदे हन जहां गरीब हो जांदे हन सब तों वड़ा कारण है knowledge and experience दीकार जेकर तुसे stock market विच इन्वेस्ट करना चाओंदे हो ता तो वानू सबर जानी patience रखना आउना चाहिदा है नहीं ता तुसे ये थे बहुत सारा पैसा गवा सागदे हो नमे नमे लोगे थे उन्दे ही ताहन ता कि यसी एक दो दिना वेच ही बहुत सारा profit कमा लईए जिस दे चकर वेच वेच हो शेर बजार दी basic knowledge भी नहीं सी ओना नमी पता लग गया मेरी advice ताहिए है कि stock market वेच इन्वेस्ट करने तो पहला इस बारे तंगी तरह जानो शेर बजार की में कम करदा है इस तो लावा stock market वारे पूरी knowledge and experience लओ अते investing तो ही start करो investing ही game changer है इस वेच ही ज़्यादा पैसा बनदा है for example तुसी दुनिया दे सबतों अमीर investor वारेन बफेट डान नाम सुनया होएगा उसने अपनी जिंदिकी ता सारा पैसा stock market वेच इन्वेस्ट करके ही कमाया है अते पिछले कुछ सालना तों ओ दुनिया दे top 5 सबतों अमीर लोकां वेचे कहे होनकाल कर लाइए उस चीज दी जिस बारे काफी लोक डर दे हन कि stock market वेच किनना रिस्क है लोक कहन दे हन कि stock market वेच बहुत रिस्क है इस वेच पैसा ना लगाओ तुसें गरीब हो जाओगे इस वेच इनना रिस्क है के तो हडी मेहनत दी कमाई एक देन वेच दोब सक दी है बेशा कि stock market वेच बहुत रिस्क है पर ओना लोका लई जो बिना सोचे समझे किसे दिया गला मेच आ के किसे माड़ी company वेच इन्वेस्ट कर दे हन इस तो इलावा इते रिस्क दाव येक पैरामीटर होंदा है मतलब तुसें अपने स्वाद अनुसार रिस्क ले सक दे हो मान लवके तो हड़े को सिर्फ 10,000 रुपई हैं जो तुसें दुगना करना चाओंदे हो ता इस condition वेच कोज 9-9 इन्वेस्टर्स जो शुरू करन वाले हन उस सोच दे हन के एक रुपई दे सच्टे शेर वेच इन्वेस्ट कर दिनने हन जदो दो रुपई दा हो जावेगा पैसे दुगने हो जानगे मतलब के उना दे 10,000 रुपई और 20,000 रुपई हो जानगे एसे तरह जेकर उस एक रुपई दे शेर दी कीमत पांच रुपई हो जादी है ता उस दा पैसा पांच गुणा जानी पजाह जार हो जावेगा अते एहे सोच के ही नमे लोग सस्तियां कंपणियां दे शेर वेच इन्वेस्ट कर दे हन अते बाद वेच होना नो पता लगदा है गे निट नमे परसंट कंपणियां था तो खेबाज है जहां दुवालिया हो गई है हैं जहां होना थे बहुत सारा कर जा है जिस कारनों प्रॉफिट कमाउंड दे योग नहीं हैं अते स्टॉक फपर जान दी बजाए थल्ले ही डिगदा जानता है इसलिए मेरी तत्वानों हाथ जोड़के ही बेंती है कि कदे भी पैनी स्टॉक वेच इन्वेस्ट ना करेो पैनी स्टॉक वेच क्यों इन्वेस्ट नहीं करना चाहिएदा इस बारे आप अगले एप्सोर्ड वेच जानांगे जेकर तुस्टॉक मार्किट वेच शुरुवात कर रहे हो ता सिर्फ रिलाइंस, TCS, Infosys, Asian Paints, Piddy Light Industries औड HDFC Bank आद वरगियां, लार्ज कैप अधे बुलू चिप कंपनियां वेच इन्वेस्ट करो सारे पैसे आनु इकके कंपनियं मेंच इन्वेस्ट करनगारी हो जाना मैनू अमेदिक है कि होन तक יןवर्ज के इस एपिसोर्ड घो याए पूरी नॉलज मिल गई होगी इनडिया मेच सिर्फ 4-5 प्रसंट लोग इसिकास प्रसंट वेच इन्वेस्ट कर दे आन Stock market विच बहुत काट लोकाँ दोवारा इंवेस्ट करनदा सबतों वड़ा कारन पैसा गवाउंदा डर है क्योंके stock market विच ओन वाले 90% नवे इंवेस्टर्स आपना पैसा गवाउं लेंदे हन अते बाद वेचे stock market उनों बदनाम कर दे हन उहो यह नहीं देखते के साधे को लो की गलती होई है अते किते सुधारंदी लोड है असी किसी होर देख कहन ते ता नहीं नवेस्ट कर रहे पर नहीं ओ कहन दे हन के स्टॉक मार्केट जुआ है सचाई ता है के रखेश चुंचुन वाला वर्गे बिग भूल एसे बजाद ब तो निकले हन ये थे वारन बफे शेर मार्केट अते इन्वेस्टिंग रही दुनिया दे सबतों सफल अते अमीर इन्वेस्टर बन गए हन जे गर तुसी साच मुच शेर मार्केट तो पैसा कमोना चाओं दे हो ता पहल न तहा उन्हों समझना होवेगा अते इस नों सिखन अते समझन लई दुनिया दे जए कोई सबतों वचीते किताब है ता हो है दा इंचेलीजेन्ट इनिवेस्टर एस दी जियूंधी जाग दी मिसाल वार्न बफेट है जो खौद दुनिया दा सबतों अमीर इन्वेस्टर है वो कहनता है कि एस किताब ने मेरी जिंदिकी बदल दी अते शेर मार्किट इन्वेस्टमेंट ते लिखी गई सब तों वधिया किताब है एक वीडियो वेच किसे बुक दी पूदी नॉलज शेर करना पॉसी बड़ी नहीं आए असली ग्यान दा किताबां पढ़ के ही मिलदा है पामेंगे से भी फ्रील दी होवे जेकर तुसी में फाइनाइशियल नॉलज इंक्रीज करना चाओ देओ अते श्टाउक मार्किट बारे जानना चाओ देओ ता डिस्क्रिप्शन बॉक्स वेच बिगिनर्स लई एंड रीच इन्वेस्टर बनन तों कोई भी नहीं रोक सकदा जेकर ता हनु स्टाउक मार्किट बारे नमी जानगारी मिली होवे ता वीडियो नो लाइक जुरूर करना इसना साथा भी होंसला बदेगा जिनना दे मानवेच स्टाउक मार्किट बारे फालतू दा डर पर रहा होया है उनना नाले है वीडियो जुरूर शेर करना आज लई बस इनना ही मिल दे आज येगली वीडियो बिच नमे ग्यान देनार कैमरा मैन संदू साब देनार इन्वेस्टर पंजाब अमर्सर